Hello friends, you are welcome in my YouTube channel BASICS A2Z। और दोस्तों, ये वीडियो खासकर ma second year यानी कि उत्तरार्ध का जो सेकेंड पेपर है, परिवर्तन एवं विकास का समाजशास्त्र, sociology of change and development, उससे संबंधित है, sociology of change and development. तो जिनका ये पेपर है वो लोगों के लिए है। वैसे ये पूरे समाजशास्त्र सभी के लिए उपयोगी है, जो भी समाजशास्त्र से तैयारी कर रहा है, चाहे net की कर रहा हो, pgt, gic, है ना, सबके लिए बराबर है। तो चलिए देखते हैं हम लोग, इसमें करीब करीब तीस थर्टी प्लस क्वेश्चंस हैं, उनको देखते हैं हम लोग। तो फर्स्ट है डेफिनेशन है ये, सामाजिक परिवर्तन में केवल वे ही परिवर्तन समझे जाते हैं जो सामाजिक संगठन अर्थात समाज के ढांचे और कार्यों में गठित होते हैं। तो ये परिभाषा किसकी है? ये है किंग्सले डेविस की। दूसरी परिभाषा है ये, सामाजिक परिवर्तन से तात्पर्य सामाजिक संरचना में परिवर्तन से है। तो ये डेफिनेशन किसकी है? ये जॉनसन की है। तीसरा प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन की चक्रवत यानी साइक्लिक प्रक्रिया से संबंधित समाजशास्त्री का नाम बताइए। तो वो समाजशास्त्री हैं एक विल्फ्रेड पैरेटो, जो ये इससे मेन रूप से संबंधित हैं। और भी समाजशास्त्री हैं जो चक्रीय सिद्धांत से संबंधित हैं। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, सामाजिक परिवर्तन की विकासवादी प्रक्रिया, इवोल्यूशनरी प्रक्रिया से संबंधित मुख्य समाजशास्त्री कौन है? तो वो हैं हर्बर्ट स्पेंसर। ये देखिए हर्बर्ट स्पेंसर हैं। तो इनका विकासवादी जो प्रक्रिया है इसी को कहते हैं उद्विकासीय या रेखीय सिद्धांत। इसी का नाम है उद्विकासी या रेखीय सिद्धांत, जो सीधी एक दिशा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, सामाजिक परिवर्तन, समाज परिवर्तनशील एवं गत्यात्मक है, ये कथन किसका है? तो ये कथन है आपका मैकाइवर एवं पेज का, मैकाइवर एवं पेज का। छठा क्वेश्चन है, मैकाइवर ने सामाजिक परिवर्तन के कितने पैटर्न्स यानी प्रतिमानों का उल्लेख किया है? तो मैकाइवर ने सामाजिक परिवर्तन के तीन पैटर्न्स का उल्लेख किया है, चक्रीय, रेखीय और तरंगीय।
सोशल चेंज पुस्तक का लेखक कौन है? इसके लेखक हैं मूर। सोशल चेंज जो पुस्तक है इसके लेखक है आपके मूर। नेक्स्ट बुक है theory of the leisure class, इसके लेखक है Thorstein Veblen. Thorstein Veblen. Ninth question है, यांत्रिक एवं सावयवी एकता का उल्लेख किसने किया है? तो इसका उल्लेख इमाइल दुर्खीम ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ है, सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत किसका है? तो ये है आपका आगबर्न का। सांस्कृतिक विलंबना ये संस्कृति से संबंधित है। तो आगबर्न ने भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति दो रूप में बांटा है। तो उनका कहना है कि भौतिक संस्कृति तेजी से परिवर्तित होती है और अभौतिक संस्कृति धीरे धीरे परिवर्तित होती है, जिससे वो भौतिक संस्कृति से पिछड़ जाती है। इसी को कहते हैं विलंबन, सांस्कृतिक विलंबना। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारहवां है, जब एक समूह अथवा समाज के सांस्कृतिक तत्व दूसरे समूह में फैलते हैं तो उसे कहते हैं, तो उसे कहते हैं सांस्कृतिक प्रसार। जब एक समूह के तत्व दूसरे में फैलते हैं तो उसको कहते हैं सांस्कृतिक प्रसार। नेक्स्ट है, सामाजिक प्रवरण या चुनाव के स्वरूप बताइए। तो सामाजिक प्रवरण या चुनाव के दो स्वरूप हैं, एक है प्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण और अप्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण। थर्टीन्थ क्वेश्चन है, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत समाजशास्त्र में लाने का श्रेय किसको है? तो ये है श्रेय हर्बर्ट स्पेंसर। ये आपने पहले पढ़ा होगा, प्राकृतिक वर्ण यानी कि प्राकृतिक चुनाव का सिद्धांत, ये जीव विज्ञान का सिद्धांत है जो डार्विन लाए थे, उसी जीव विज्ञान से समाजशास्त्र में लाने का श्रेय हर्बर्ट स्पेंसर को है। फोर्टीन क्वेश्चन है, प्रगति इच्छित दिशा में होने वाला परिवर्तन है, ना कि प्रत्येक दिशा में होने वाला। तो ये है प्रगति की डेफिनीशन। प्रगति की ये डेफिनीशन है और ये डेफिनीशन किसने दी है? लूमले ने। कहा है कि प्रगति जो है इच्छित दिशा में परिवर्तन है, ना कि प्रत्येक दिशा में होने वाला परिवर्तन। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, जीवन में स्वीकृत तरीकों में परिवर्तन को ही सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। तो सामाजिक परिवर्तन की परिभाषा किसने दी है? गिलिन एंड गिलिन ने। क्या कहा है? जीवन में स्वीकृत तरीकों में परिवर्तन को ही सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। तो ये परिभाषा है गिलिन एंड गिलिन की। सोल सोलहवां क्वेश्चन है, संस्कृति को दो भागों, भौतिक तथा अभौतिक संस्कृति में किसने बांटा है? इसको मैं पहले आगे भी बता चुका हूँ किसने बांटा है, तो पहले भी मैं बता चुका हूँ इसको। आगबर्न ने बांटा है दो भागों में। अब सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, social and cultural dynamics, social and cultural dynamics book किसने लिखी है? तो ये है सोरोकिन की काफ़ी फेमस बुक है, आप इसको याद कर लीजिए, social and cultural dynamics. Next question eighteenth, संस्कृति को चेतनात्मक, भावनात्मक और आदर्शात्मक यानी कि तीन भागों में किसने बांटा है? तो इसको बांटा है आपके सोरोकिन जी ने तीन भागों में। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के संरचनात्मक प्रकार्यात्मक सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? यानी सामाजिक परिवर्तन के कई सिद्धांत हैं, उसमें से एक है संरचनात्मक प्रकार्यात्मक यानी स्ट्रक्चरल फंक्शनल प्रिंसिपल। तो ये इसके प्रवर्तक कौन है? तो इसके प्रवर्तक हैं दुर्खीम, वेबर, पार्सन्स, मर्टन और भी लोग आदि। ये फेमस हैं इतने, दुर्खीम, वेबर, पार्सन और मर्टन, ये सब संरचनात्मक प्रकार्यात्मक सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट बीसवां क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के संघर्ष या द्वंद्व सिद्धांत के, सामाजिक परिवर्तन के संघर्ष या द्वंद्व सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो संघर्ष से संबंधित कौन कौन है? Karl Marx, Louis Coser, Ralph Dahrendorf और रेंडाल कॉलिंस, ये चार लोग हैं जो सामाजिक परिवर्तन के संघर्ष या द्वंद्व सिद्धांत से संबंधित हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत को पैरेटो ने कितने चालकों में विभाजित किया है? तो दो चालकों में विभाजित किया है, सम्मिलन के विशिष्ट चालक और समूह के स्थायित्व के विशिष्ट चालक, ये दो भागों में बांटा है पैरेटो ने। बाईसवां क्वेश्चन है, आर्थिक आधार पर समाज को सट्टेबाज यानी कि स्पेकुलेटर्स और निश्चित आय वाले यानी कि रेंटियर्स में किसने बांटा है? तो पैरेटो ने बांटा है। रेंटियर्स एक तरीके से सरकारी जॉब करने वाले और जो स्पेकुलेटर्स होते हैं उसमें बिजनेसमैन, उसको इसने स्पेकुलेटर्स को कहा है ये रिस्क लेने वाली कैटेगरी है, ये नॉन रिस्क वाली। तेईसवां क्वेश्चन है, सोरोकिन का उतार चढ़ाव का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो सोरोकिन का उतार चढ़ाव का सिद्धांत सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत से संबंधित है, है ना। इसका मतलब कहने के ये चक्रीय सिद्धांत में क्या होता है, घूम फिर के वही फैशन फिर से आ जाता है, तो उसी को सोरोकिन ने बताया है, ये उतार चढ़ाव का ही सिद्धांत है।
चौबीसवां क्वेश्चन है, सामाजिक परिवर्तन के किस सिद्धांत की प्रवृत्ति एक दिशा में सरलता से जटिलता की तरफ बढ़ती है, है ना, यानी कि वो एक तरफ ऐसे बढ़ता जाएगा, ऊपर को एक तरफ बढ़ता चला जाएगा। तो ऐसी इसकी किसकी, ये रेखीय है, सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांत, उसी को कहते हैं उद्विकासी सिद्धांत, जो हर्बर्ट स्पेंसर का है, उद्विकासी सिद्धांत या विकासी सिद्धांत या रेखीय सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां, समाज को शोषक तथा शोषित वर्ग में किसने बांटा है? तो ये कार्ल मार्क्स का संघर्ष का सिद्धांत है, उसी में समाज को शोषक और शोषित, शोषक मतलब जो, जो समझ लीजिए आर्थिक रूप से संपन्न और शोषित यानी मजदूर सर्वहारा वर्ग, तो इसको कार्ल मार्क्स ने दिया है। अब देखिए छब्बीसवां, इसमें एक साथ कई पुस्तक हैं, इनको अलग अलग भी पूछा जा सकता है। तो पुस्तकें हैं और उनके लेखक हैं एक तरफ। The function of social conflict मतलब जो सामाजिक संघर्ष का कार्य पे संबंधित, तो सामाजिक संघर्ष संबंधित हमने पहले पढ़ा, लुइस कोजर हैं, और वो भी उन्होंने बताया जो समाज में संघर्ष होता है उसके भी कुछ कार्य होते हैं, वो भी सकारात्मक कार्य होते हैं समाज में। दूसरी बुक है the theory of leisure class, ये थार्स्टीन वेबलेन की है। आ स्टडी ऑफ हिस्ट्री ये टाइनबी की है। नेक्स्ट देखो सत्ताईसवां क्वेश्चन, उसमें कुछ सिद्धांत दिए हुए हैं और समाजशास्त्री दिए हुए हैं। तो पहला है संघर्ष का प्रकार्यवादी सिद्धांत। संघर्ष के मतलब कुछ प्रकार हैं, कार्य हैं, तो अभी बताया हमने लुइस कोजर। सामाजिक परिवर्तन का प्रौद्योगिकी सिद्धांत वेबलेन का है, जिन्होंने बुक दी है the theory of a theory of the leisure class, वही उसी बुक में है सामाजिक परिवर्तन का प्रौद्योगिकी, यानी कि वेबलेन ने प्रौद्योगिकी को सामाजिक परिवर्तन का मुख्य आधार कहा है। फिर आगे है चुनौती एवं प्रत्युत्तर का सिद्धांत, ये है टाइनबी का। तो ये सब याद कर लेंगे आप लोग। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, समाजशास्त्र में संस्कृतिकरण की संकल्पना लाने का श्रेय किसको है? तो यह डॉक्टर एम एन श्रीनिवास, जो संस्कृतिकरण, पश्चिमीकरण, लौकिकीकरण, आधुनिकीकरण, ये सब अवधारणाओं से संबंधित हैं। और इनकी बुक है social change in modern India book है, उसी में इन सब अवधारणाओं का इन्होंने वर्णन किया है। उनतीसवां क्वेश्चन है, जाति एक बंद वर्ग है, ये किसने कहा है? तो जाति की एक तरीके से ये परिभाषा है, तो ये बहुत फेमस है, इसको कहा है मजूमदार एवं मदान ने कि जाति एक बंद वर्ग है, यानी कि जो आदमी जिस जाति में जन्म लेता है उसी में रहता है, वो बदलती नहीं है, ये मतलब है। फिर भी तीसवां क्वेश्चन है, social change in modern India किसकी पुस्तक है? तो अभी बता चुके हैं हम पहले कि ये डॉक्टर एम एन श्रीनिवास की है, जिसमें उन्होंने संस्कृतिकरण की व्याख्या की है और इसी में इन्होंने पश्चिमीकरण, लौकिकरण, आधुनिकीकरण, वैश्वीकरण, ये सब जो धारणाएँ हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत वर्णन किया हुआ है। इकतीसवां क्वेश्चन है, भारत में लौकिकता या लौकिकीकरण या सेकुलराइजेशन एक ही बात है सब, लौकिकता कहो चाहे लौकिकीकरण या सेकुलराइजेशन का अर्थ क्या है? इसका मतलब है भारत में धर्मनिरपेक्षता यानी सर्वधर्म समभाव, मतलब किसी एक धर्म को नहीं मानना है, हमारे लिए सभी धर्म समान है। या ये नहीं कहेंगे कि किसी भी धर्म को ना मानना, ये नहीं कहेंगे कि सभी धर्म समान है, ये कहेंगे। बत्तीसवां क्वेश्चन देखते हैं, कुछ अधिनियम हैं खास खास और उनके वर्ष दिए हुए हैं। तो पहला है जाति निर्योग्यता उन्मूलन अधिनियम 1850, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर है विशेष विवाह अधिनियम अठारह सौ चौवन खूब पूछा जाता है। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मार्क्स ने जो मानव इतिहास है उसको छह भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है? छह भागों में बांटा है। कौन कौन से हैं उसके छह भाग? तो पहला है देखिए आदिम समाज यानी शुरुआती समाज, दूसरा है कृषि समाज या उसे कहते हैं दास अवस्था, तीसरा है सामंतवादी, चौथा है पूंजीवादी, फिर पांचवा है श्रमिक वर्ग के अधिनायक की अवस्था और छठा है साम्यवाद या वर्ग विहीन समाज। तो दोस्तों ये इस वीडियो में sociology of change and development से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते थे वो हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों, और आपको वीडियो आपके यूजफुल है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you friends.